हेलो एवरीवन, आज हम देखते हैं ctet कैप्सूल का सीडीपी, यानी ctet कैप्सूल में जो सीडीपी यानी बाल विकास के क्वेश्चन आते हैं उससे रिलेटेड यहाँ पे पूरी जानकारी यानी कि क्वेश्चनों का श्रृंखला देखेंगे। क्वेश्चन एक सौ इक्यावन से लेके एक सौ अस्सी के बीच में टोटल आपको तीस क्वेश्चन मिलेंगे इस पार्ट में। ये आपका भाग छः है, इससे पहले हम पाँच भाग पढ़ा चुके हैं। आप ट्राई करिए, अगर आपका स्ट्रांग है सीडीपी तो आप कोशिश करिए कि आप कितना सही करते हैं तीस में। देखिए, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, वीडियो को जरूर लाइक कर लो। किसे किशोर मनोविज्ञान के पिता के नाम से जाना जाता है? किसे किशोर मनोविज्ञान के पिता के नाम से जाना जाता है? किन्हें जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Stanley Hall. किन्हें जाना जाता है? स्टेनली हॉल को। भाषा की सापेक्षता प्राकल्पना किससे प्रतिपादित की? कह रहे हैं भाषा की सापेक्षता प्राकल्पना किसने प्रतिपादित की? तो कौन प्रतिपादित किए हैं? तो वार्प। कौन किए हैं? वार्प किए हैं। ठीक है, वीडियो को लाइक कर लो भाई, शेयर करो। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था कितने से कितने वर्ष के बीच में होती है? तो वह सात से ग्यारह वर्ष के बीच में होती है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। किसने यह मत दिया कि भाषा विचार की अंतःवस्तु का निर्धारण करती है? किसने यह मत दिया कि भाषा विचार की अंतःवस्तु का निर्धारण करती है? कौन दिए हैं? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? वहार्प। कौन दिए हैं? वहार्प दिए हैं। ठीक है, एक पूर्व विद्यालय बालक कहता है कि सूर्य आज उदास है। बालक निम्नलिखित में से किस संप्रत्यय की अभिव्यक्ति कर रहा है? कह रहे हैं एक पूर्व विद्यालय बालक कहता है सूर्य आज उदास है, बालक निम्नलिखित में से किस संप्रत्यय की अभिव्यक्ति कर रहा है? तो किस संप्रत्यय की? संजीव सजीव चिंतन की, संजीव चिंतन की अभिव्यक्ति कर रहा है। निम्न में से किसका संबंध मूल दुह निश्चितता एवं मूल शत्रुता के संप्रत्ययों से है? कह रहे हैं निम्न में से किसका संबंध मूल दुष्निश्चितता एवं मूल शत्रुता के संप्रत्ययों से है? तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? क्रेन हार्नी, क्रेन हार्नी का संबंध है। बच्चे का किस प्रकार का विकास विद्यालय और शिक्षक द्वारा प्रभावित होता है? कह रहे हैं बच्चे का किस प्रकार का विकास है जो विद्यालय और शिक्षक द्वारा प्रभावित होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मानसिक विकास है, सामाजिक विकास है, संवेदनात्मक विकास है, यानी राइट आंसर ए सभी तीनों हैं। किसने मूलभूत विश्वास बनाम अविश्वास को विकास का प्रथम अवस्था के रूप में प्रस्तावित किया है? किसने मूलभूत विकास बनाम अविश्वास को विकास का प्रथम अवस्था के रूप में प्रस्तावित किया है? तो कौन प्रस्तावित किए हैं? राइट आंसर हो जाएगा एरिक्सन। कौन किए हैं? एरिक्सन किए हैं। एक बच्चा सदैव दूसरों के प्रति सहानुभूति दिखाता है, यह आदत कहलाती है। कह रहे हैं एक बच्चा है जो सदैव दूसरों के प्रति सहानुभूति दिखाता है, यह कैसी आदत कहलाती है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भावना संबंधी आदत है। कैसी आदत है ये? भावना संबंधित आदत है।
बालक के निम्न में से कौन सा सामाजिक संपर्क का स्रोत सबसे प्रारंभिक और सबसे अधिक चलने वाला है? बालक के निम्न में से कौन सा ऐसा सामाजिक संपर्क का स्रोत सबसे प्रारंभिक और सबसे अधिक चलने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा परिवार। कौन है? परिवार है जो सामाजिक संपर्क का स्रोत सबसे प्रारंभिक है और सबसे अधिक दिन तक चलने वाला है। निम्नलिखित में से कौन सा भाषा के विकास को प्रभावित नहीं करता? निम्नलिखित में से क्या चीज़ है जो भाषा के विकास को प्रभावित नहीं करता है? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? लंबाई या वजन। लंबाई या वजन जो है यह भाषा के विकास को प्रभावित नहीं करता है। कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार कौन सी अवस्था पर एक व्यक्ति का निर्णय दूसरे के अनुमोदन, पारिवारिक आकांक्षाओं, पारंपरिक मूल्यों एवं समाज के नियमों पर आधारित है? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? कौन सा है आधारित है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा पारंपरिक। क्या है? पारंपरिक। बालक के भाषा विकास में मुख्य योगदान देने वाली संस्था है। बालक के भाषा विकास में मुख्य योगदान देने वाली संस्था कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उसका परिवार है। कौन है? परिवार होता है। निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक प्रक्रिया है? निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी है जो संज्ञानात्मक प्रक्रिया है? तो वह चिंतन है। कौन है? चिंतन। कौन से आयु समूह के लिए एरिक्सन ने विकास की आठ अवस्थाएं प्रस्तावित की हैं? कौन से आयु विकास के लिए एरिक्सन ने विकास की आठ अवस्थाएं प्रस्तावित की हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? जन्म से मृत्यु तक। जन्म से मृत्यु तक, ठीक है। इस आयु समूह के लिए एरिक्सन ने विकास की आठ अवस्थाएं प्रस्तावित की हैं, जन्म से लेकर के मृत्यु तक। निम्न में से शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। इनमें से कौन सी शैशवावस्था की विशेषता नहीं है? तो वह है नैतिकता का होना। नैतिकता का होना जो है यह शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी है, यह कथन किसका विकास है? यानी संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी है, यह किस चीज़ का विकास है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मानसिक विकास है। कैसा है? मानसिक विकास है। किसको प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में संशोधन की प्रक्रिया माना गया? किसको प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में संशोधन की एक प्रक्रिया माना गया है? तो अधिगम को। किन्हें माना गया है? अधिगम को प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में संशोधन की एक प्रक्रिया माना गया है। किशोरों को नहीं दिया जाना चाहिए। क्या चीज़ नहीं दी जानी चाहिए किशोरों को? तो वह है लालच। क्या नहीं देना चाहिए? लालच। एक शिक्षक शिक्षार्थी के मानसिक विकास का ज्ञान प्राप्त करने के जिसकी योजना नहीं बन सकता वह है। करें एक शिक्षक शिक्षार्थी के मानसिक विकास का ज्ञान प्राप्त करके जिसकी योजना नहीं बन सकता वह है, वह क्या चीज़ है?
तो शारीरिक विकास। क्या नहीं है? शारीरिक विकास। किशोरों की जटिल अवस्था के कारण किशोरों के अध्ययन का विषय होना चाहिए। किशोरों की जटिल अवस्था के कारण किशोरों के अध्ययन का विषय क्या होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका शरीर तथा मन संबंधी। ठीक है, कैसा अध्ययन का विषय होना चाहिए? शरीर तथा मन मन संबंधी विषय होना चाहिए। जिस प्रक्रिया से व्यक्ति मानव के लिए परस्पर निर्भर होकर व्यवहार करना सीखता है वह प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? करें जिस प्रक्रिया से कोई व्यक्ति है मानव के लिए परस्पर निर्भर होने होकर व्यवहार करना सीखता है वह कौन सी प्रक्रिया है? तो वह प्रक्रिया है शरीर समाजीकरण। क्या है? वह समाजीकरण है। वह प्रक्रिया क्या है? सामाजिक। किशोर अवस्था की मुख्य विशेषता निम्न में से है। किशोर अवस्था की मुख्य विशेषता निम्न में से क्या है? तो है आत्म गौरव। क्या है? आत्म गौरव। किशोरों का संवेग के नियंत्रण का सबसे अच्छा उपाय निम्नलिखित से कौन सा है? किशोरों का संवेग के नियंत्रण का सबसे अच्छा उपाय निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रक्षेपण। क्या है? प्रक्षेपण है। विकास प्रारंभ होता है। विकास कब से प्रारंभ होता है? तो गर्भावस्था से ही विकास क्या होता है? प्रारंभ हो जाता है। सीखना है एक जटिल प्रक्रिया। कैसी जटिल प्रक्रिया? सीखना एक कैसी जटिल प्रक्रिया है? तो मानसिक प्रक्रिया। सीखना एक मानसिक जटिल प्रक्रिया है। बालक बालिकाओं को सर्वाधिक समायोजन करना पड़ता है। बालक और बालिकाओं को सर्वाधिक समायोजन करना पड़ता है किस अवस्था में? तो राइट आंसर हो जाएगा वयः संधि काल में। कब? वयः संधि काल में बालक बालिकाओं को सर्वाधिक समायोजन करना पड़ता है। कार्ल सी गैरिसन ने किस विधि का अध्ययन किया है? कह रहे हैं कार्ल सी गैरिसन ने किस विधि का अध्ययन किया है? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? लंबात्मक विधि का। किसका? लंबात्मक विधि का अध्ययन किए हैं। कौन? कार्ल सी गैरिसन। मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है। किस काल को मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है? तो बाल्यावस्था को। किसे कहा जाता है? बाल्यावस्था को। हमें आशा है वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।